हेलो दोस्तों, आज मैं आप लोगों को करवाने वाला हूं rbse 10th hindi का पेपर जो आपको एग्जाम में देखने को मिलेगा। पेपर करने के लिए टोटल समय होगा आपके पास 2 घंटे 45 मिनट का। सबसे पहले आपको यहाँ पर देखने पड़ेंगे इंट्रोडक्शन जो आपको परीक्षा में दिखाई देते हैं। उसके बाद में सबसे पहला क्वेश्चन है वो आपके सामने हाजिर है स्क्रीन पे। दोस्तों यहाँ पर आपको एक गद्यांश दे रखा है, गद्यांश को पढ़कर आपको यहाँ पर सवाल करने हैं। तो दोस्तों गद्यांश आप आराम से पढ़ लेना, मैं आपको डायरेक्ट उत्तर करवा देता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पर उपयुक्त गद्यांश का उचित शीर्षक है विद्यार्थी जीवन में अनुशासन का महत्व। अनुशासन कितने प्रकार के होते हैं? तो दोस्तों अनुशासन दो प्रकार के होते हैं। व्यक्ति के जीवन का साधन साधना कब है? तो दोस्तों व्यक्ति के जीवन का साधन साधना विद्यार्थी जीवन है। अनुशासन के प्रमाण हैं, तो दोस्तों अनुशासन के उपयुक्त सभी है वो प्रमाण हैं। अगला सवाल है व्यक्ति के जीवन में किसका गहरा महत्व है? तो दोस्तों व्यक्ति के जीवन में अनुशासन का गहरा महत्व है। अब मैं आपको ले चलता हूं दूसरे क्वेश्चन की तरफ। एक अपठित काव्यांश को पढ़कर आपको प्रश्नों के उत्तर देने हैं। तो दोस्तों काव्यांश आपके सामने हाजिर है, मैं आपको डायरेक्ट क्वेश्चन आंसर की तरफ ले चलता हूँ। उपयुक्त काव्यांश का उचित शीर्षक क्या है? तो दोस्तों इसका शीर्षक होगा किसान। इस काव्यांश में किसकी पीड़ा का वर्णन किया गया? तो इस काव्यांश में किसान की पीड़ा का वर्णन किया गया है। कारकुन शब्द का अर्थ है कारकुन यानी जमींदार का क्रमिक, आंखों का तारा होना, अत्यधिक लोकप्रिय होना या अत्यधिक प्रिय होना। काव्यांश में वर्णित पीड़ित वर्ग की आंखों में चमक कब आती है? तो दोस्तों काव्यांश में वर्णित आंखों में चमक कब आती है? जब शोषण के पूर्व की संपन्नता की याद आती है। यहाँ पर अगला क्वेश्चन है माता का अंचल कृति के रचनाकार कौन है? तो दोस्तों यहाँ पर शिवपूजन साई। अगला सवाल है जॉर्ज पंचम की नाक कहानी का क्या उद्देश्य है? तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हो और चार ऑप्शन है, चार ऑप्शन आप लोगों के सामने है। जॉर्ज पंचम की नाक के उद्देश्य है, उपयुक्त सभी है। अब आपको यहाँ पर खाली जगह भरनी है। 10वीं वाला ज़्यादा हार्ड खाली जगह नहीं है तो मैं आपको खाली जगह बता देता हूँ। दोस्तों सबसे पहला है भाववाचक संज्ञा की रचना में रचना मुख्य 5 प्रकार के शब्दों में होती है। सर्वनाम 6 प्रकार के होते हैं। अगला है शब्द जो किसी वस्तु पदार्थ की या जगह की मात्रा तोल या माप का बोध कराते उन्हें परिणामवाचक विशेषण कहते हैं। परिमाण परिणामवाचक विशेषण कहते हैं। ठीक है, हिंदी क्रिया पदों में मूल रूप से धातु है, मूल रूप की क्रिया है वो धातु ही होती है। पांचवा है उपसर्ग शब्द के आगे जुड़कर बदल जाते हैं, आगे आएगा यहाँ पर, और प्रत्यय है वो पीछे जुड़ता है। और अगला सवाल है वे प्रत्यय जो धातु और क्रिया के अंत में लगकर नए शब्द की रचना करते हैं उन्हें कौन सा प्रत्यय कहते हैं? तो दोस्तों उन्हें कहते हैं कृत प्रत्यय।
आ रही है बात समझ में? तीसरा सवाल है, अति लघुरात्मक प्रश्नों के आपको उत्तर देने हैं, 20 शब्दों के अंदर उत्तर देने हैं, तो मैं आपको 20-20 शब्दों के अंदर शॉर्टली करवा देता हूँ। संधि और संयोग में क्या अंतर है? देखिए संधि किसे कहते हैं? दो या दो से अधिक वर्णों के मेल को संधि कहते हैं, जिसका उदाहरण है सु प्लस आगत स्वागत, ठीक है। और संयोग किसे कहते हैं? संयोग के हलंत वर्ण यानी आधे अक्षर क से हु तक के वर्ण हो तथा अगले शब्द में बिना बदले ऐड हो जाए उसे कहते हैं संयोग। जैसे संयोग का एक अच्छा सा उदाहरण दे देता हूँ, क प्लस अ प्लस म प्लस अ प्लस ल प्लस अ, ल प्लस अ बराबर कमल। तो ये हुआ आपका संयोग का उदाहरण। समास शब्द की परिभाषा लिखिए। समास शब्द शाब्दिक अर्थ होता है छोटा रूप। जब दो या दो से अधिक वर्ण शब्दों से मिलकर जो नया शब्द या छोटा शब्द बनता है उसे समास कहते हैं। देखिए समय कम होने के कारण मैं बोल रहा हूँ, यहाँ पर लिख नहीं रहा हूँ। अगला है तिल का ताड़ बनाना, मुहावरे का अर्थ लिखिए। छोटी सी बात को बहुत बड़ा चढ़ाकर करना, तीसरे का आंसर होगा। अब आपको चौथा क्वेश्चन है, चश्मे वाले ने लोग कैप्टन क्यों कहते थे? चश्मा वाला को लोग इसलिए कैप्टन कहते थे क्योंकि वह सैनिक न होते हुए भी अपने मन में सैनिकों के प्रति और देश प्रेम के प्रति काफी अच्छी समर्पण वाली भावना रखता था, जिसके कारण लोग उसे कैप्टन कहते थे। अगला सवाल है, एक का, एक कहानी ये भी रचना में मन्नू भंडारी के साथ साथ किसका व्यक्तित्व भी उदाहरण है? तो दोस्तों यहाँ पर इसका आंसर होगा मन्नू भंडारी के साथ साथ उनके पिताजी और उनकी कॉलेज की प्राध्यापिका शीला अग्रवाल का भी सुव्यवस्थित है करेक्टर है वो उभर कर आया है। अगला सुधीर वाद्य यंत्रों से क्या अभिप्राय है? तो दोस्तों सुधीर वाद्य यंत्र मैंने आपको कई बार बता रखा है कि ये क्वेश्चन जरूर आएगा। जिन वाद्य यंत्रों को फूंक कर बजाया जाता है उन्हें सुधीर वाद्य यंत्र कहते हैं। इसका सबसे अच्छा उदाहरण है कि नहीं, ठीक है। उद्धव के व्यवहार की तुलना में किस किस से की गई है? तो दोस्तों उद्धव के व्यवहार की तुलना है वो कमल के पत्ते और तेल के चुपड़े घड़े से की गई है। कमल का पत्ता जल में रहकर भी गीला नहीं होता और जो तेल लगा हुआ घड़ा होता है वो पानी के अंदर जाने के बाद भी उसके ऊपर किसी भी प्रकार की कोई भी बूंद है वो नहीं ठहर पाती है। अगला सवाल है, राम लक्ष्मण परशुराम संवाद रामचरित्र के किस कांड से लिया गया है? तो दोस्तों ये ले रखा है आपके बाल कांड से। उत्साह कविता में बादल किन किन अर्थों की ओर संकेत करता है? तो बादल कल्पित कल्पना और क्रांति चेतना की ओर अग्रसर करता है। पिता माता का अंचल पाठ के उन प्रसंगों के नाम लिखे जो आपके दिल को छू लेते हैं। तो दोस्तों पाठ के अंदर बताया गया है पिता से मिले संस्कार, पिता के साथ खेल, पिता के साथ भोजन करना, अनेक प्रकार के खेल चिढ़ाने की सजा, सांप का भय, माँ की गोद की शरण आदि है जो आपको किसी न किसी प्रकार से प्रभावित करते हैं। अगला क्वेश्चन है, साना साना हाथ जोड़ी यात्रावंत में भारत के किस क्षेत्र का वर्णन किया गया है? तो दोस्तों साना साना हाथ जोड़ी में भारत की, भारत के सिक्किम राज्य की राजधानी है गंगटोक।
सिक्किम राज्य की राजधानी गंगटोक का वर्णन किया गया है और उसके आगे हिमालय की यात्रा का वर्णन किया गया है। अब आपको ब क्वेश्चन की तरफ ले चलता हूं, लेकिन उससे पहले हेलो दोस्तों, अगर आपकी भी ये पढ़ाई में डाउट तो पूछो डाउटनट के साथ। बस क्वेश्चन की पिक्चर क्लिक करो, क्रॉप करो, डाउटनट पर सेंड कर दो, दो सेकंड के अंदर वीडियो सॉल्यूशन आंसर मिल जाएगा। फिर चाहे डाउट आपका math, physics, chemistry, biology, mathematics, CBSE board, UP, Bihar, Maharashtra, Rajasthan, MP, अन्य किसी भी बोर्ड का हो, class six to twelfth, ITI, JEE mains and advance तक के क्वेश्चन का सोल्यूशन है। यहाँ पर आप लोगों के लिए चलाई जा रही है इंडिया के टॉप फैकल्टी टीचर के द्वारा हिंदी और इंग्लिश दोनों मीडियम में लाइव क्लासेज है। तो दोस्तों आज ही डाउनलोड करें डाउटनट ऐप। अधिक जानकारी के लिए लिंक इन डिस्क्रिप्शन। अब ले चलता हूं आपको आगे के क्वेश्चन की तरफ। दोस्तों अगर आप लोग चाहते हो कि मैं आगे के क्वेश्चन भी आपको विशेष रूप से हल कराऊं तो मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट कर लो, क्योंकि अगर मैं इस सबको हल करवाऊंगा तो वीडियो बहुत ज़्यादा लंबा हो जाएगा। और आपको नीचे मेरे टेलीग्राम ग्रुप का लिंक मिल जाएगा, वहां पर आप ऐड हो सकते हो।